Hello everyone, welcome to SkillinaBox. मेरा नाम खुशबू चौहान है एंड आज हम कुछ राज की बातें करने आए हैं। चाहते तो हैं हम sabyasachi, लेकिन बजट में है शबाश चाची, पर क्यों? कभी सोचा है आपने? तो आज हम जानेंगे कि डिजाइनर्स के कपड़े आखिर इतने महंगे क्यों होते हैं। तो चलो डिस्कवर करते हैं इस प्राइस टैग के पीछे छुपे राज को। रुको रुको रुको, आगे बढ़ने से पहले एक फैक्ट बताती हूँ। आपको मालूम है कंगना रनौत ने क्रिश थ्री में जो बॉडी सूट पहना था वो एक करोड़ का था और उसने टोटल दस बॉडी सूट पहने थे। हम्म वेल कैलकुलेशन तो मैं आप पे छोड़ रही हूँ, but I will say one thing कि इतने में तो मेरा घर, मेरी गाड़ी और एक आराम की ज़िंदगी तो मैं आराम से जी पाऊंगी। अभी क्रिश थ्री के सेट को छोड़ते हैं, Chandni Chowk चलते हैं। Chandni Chowk में एक lehenga पाँच हज़ार का भी मिलता है और सेम lehenga एक designer के पास पचास लाख का। हम्म थोड़ा डाउट होता है, मैं बता देती हूँ, I will clear your doubt. Designer garments में टॉप नॉच क्वालिटी तो मिलती ही है, उसके अलावा बहुत ही कम मात्रा में केमिकल्स एंड हार्श डाइज इस्तेमाल होती है, यानी कि say no and bye bye to itching. चलो अब हम ब्रोकेड की ही बात कर लेते हैं। एक कारीगर को 10 बाय 10 इंच का पैनल बनाने में, यानी 10 बाय 10 इंच इतना एक कपड़ा ब्रोकेड का बनाने में कम से कम 15 से 20 घंटे लगते हैं, वो भी मिनिमम मैं आपको बता रही हूँ। अब आप खुद सोच लो एक साड़ी या एक lehenga बनाने में आखिर कितना टाइम लगेगा। मैं थोड़ा सा अंदाज़ा दे देती हूँ। एक ब्रोकेड की साड़ी बनाने में एक कारीगर को कम से कम छः महीने लगते हैं। अब वो छः महीने की मेहनत एक कारीगर की आपको पाँच हज़ार में तो मिलने से रही। ये छोड़ो, चिकनकारी, एक मामूली सा चिकनकारी का कुर्ता उसको बनाने में पंद्रह से बीस दिन लग जाते हैं। हम्म? अब वो पंद्रह से बीस दिन की मेहनत आपको साढ़े पाँच सौ या पंद्रह सौ में तो नहीं मिलेगी, राइट? चलो ये तो कुछ मेजर फैक्टर्स थे कि designer lehenga एक Chandni Chowk वाले लहंगे से इतना महंगा क्यों होता है। लेकिन इसके अलावा भी कुछ फैक्टर्स हैं, जैसे कि मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग कॉस्ट, उसके अलावा हायर डिमांड। मेरा मतलब कि अब कोई designer lehenga बना रहा है तो उसको प्रमोट कैसे करेंगे? By giving it to celebrities and influencers. Higher demand, अब अगर डिमांड बढ़ेगा तो या तो प्रोडक्शन बढ़ाएंगे या फिर प्राइस। वेल डिजाइनर्स प्राइस बढ़ाते हैं ताकि उनकी एक्सक्लूसिविटी यानी कि रेयरिटी कम ना हो। अब चलो मैं आपको एग्जांपल ही दे देती हूँ। लुई विटॉन को देख लो, जब उनके प्रोडक्ट की डिमांड हाई हुई थी तो उन्होंने अपना पूरा स्टॉक जला दिया था ताकि उनकी सिंगुलैरिटी कभी कम ना हो। अब जब इतने सारे फैक्टर्स मैंने आपको बता ही दिए हैं तो ऑब्वियसली इन designer garments की हाइप तो बनना इम्पॉर्टेंट है। अब हमने एक्सक्लूसिविटी की तो बात कर ली, अब हम थोड़ी सी harsh रियलिटी की बात करते हैं। अभी तक जितने भी मैंने आपको प्रोज बताए थे वही हमारे कॉन्स भी है।
अब जितना पैसा हम एक designer के गारमेंट में कारीगरी के लिए देते हैं, आपको क्या लगता है उतना पैसा क्या कभी किसी कारीगर तक पहुंच पाता है? वेल, नहीं। एक कारीगर दिन के 12 से 14 घंटे काम करते हैं और जितना वो डिज़र्व करते हैं उतना उन तक नहीं पहुंच पाता है। वो बहुत मिनिमम वेजेस पर बहुत ज़्यादा काम करते हैं। अधिकतर जितने हमारे फेस्टिवल्स होते हैं, फेस्टिवल्स पे तो सबको छुट्टी मिलती है, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम जो हमारे कारीगर होते हैं उनको छुट्टी नहीं मिल पाती है। उसके अलावा हमारा दूसरा ड्रॉबैक हमारे वेस्टेज ऑफ resources है। अब जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले एग्जाम्पल दिया था कि लुई विटॉन अपनी एक्सक्लूसिविटी को मेंटेन करने के लिए कैसे अपने स्टॉक को जला देते हैं, और मैंने आपको ये भी बताया था कि डिज़ाइनर्स के गारमेंट कितनी टॉप क्वालिटी के होते हैं, राइट? अब जितने भी टॉप क्वालिटी के resources उसमें यूज़ हो रहे हैं वो तो एक्सक्लूसिविटी बचाने के चक्कर में जला देते हैं, राइट? इससे हमारे इन्वायरमेंट को तो इफेक्ट पड़ ही रहा है, ऊपर से resources भी वेस्ट हो रहे हैं। अब मैंने आपको बोला था कि एक lehenga 50 लाख का, अब उसको बनाने में 50 लाख तो नहीं लगे होंगे, नॉट इवन 45 लाख, है ना? लेकिन एट दिस पॉइंट हम जो पैसे देते हैं वो ब्रांड वैल्यू के होते हैं। अब डिज़ाइनर्स के गारमेंट इतने महंगे क्यों होते हैं उसका राज तो मैंने आपको बता ही दिया, साथ के साथ उसके कॉन्स भी। अगर आपको लगता है कि कोई फैक्ट मुझसे छूट गया है या आपको कुछ मालूम है तो comment down below and share it with us also. Like, comment and share. अगर आप ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हो subscribe to our channel. See you in the next video.